आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसे अगर आप देखेंगे तो एक साल में ही इसने काफी ज्यादा रिटन दे दिया है और एक ही साल में अगर फरवरी 13-2017 की बात करेंगे तो 183 पे चलता था और अब ये स्टॉक है 3000 के भी उपर है तो आप ही सोज लि स्टॉक काफी वेलिएशन जो स्टॉक की है वो काफी बड़ी हुई है और अब ये जो कंपनी है 50 रुपे का डिविडन देने वाला है जिसके पास अगर ये स्टॉक है वो होल्ड कर सकता है लेकिन न्यू एंट्री इसमें करने के लिए काफी मेंगा लगता है और ये कंपन 259 का था और हाई 3700 के करीब था तो लगातार काफी बढ़ते आया है और अब डिविडन देने वाला है 50 रुपे का लेकिन न्यू एंट्री फिलाल तो इस स्टॉक में न करें क्यूंकि काफी बढ़ चुका है और अगर इसका मार्केट कैप देखेंगे तो 13375 के करीब है EPS 270 के करीब है 10 रुपे की फेस वेल्यू है तो यह जो स्टॉक है लगातार बढ़ते आया है तो इस स्टॉक में तो फिलाल अवाइड करिए न्यू एंट्री का इंट्राडे आप जरूर कर सकते हैं लेकिन डिलिवरी में आप फिलाल न लीजी तो इसका जो डिविडन है उसी के बारे में हम बात करेंगे तो आप देख सकते हैं इसका जो कट आफ डेट है वो 16 जुलाई 2018 है और 50 रुपे का डिविडन दे रहा है और जो बुक क्लोजर डेट है वो 17 जुलाई से 23 जुलाई के बीच है और उसी के बीच वो इवोटिंग भी होने वाली है तो यही आज एक चीज बताने थी लेकिन इस टॉक में अब अगर फ्रेश एंट्री करेंगे तो काफी दिक्कते आ सकती है अगर स्टॉक फिर से डाउन ट्रेंड में जाता है तो तो आज इसी के बारे में बताना था और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा और ह